भाजपा का मतलब बलात्कारी जनता पार्टी कह सकते हो, जिस प्रकार से यौन शोषण हो रहा है महिलाओं का, बहन बेटियों का, और ऐसे लोग भी सपोर्ट कर रहे हैं। तो भाजपा के प्रति लोगों में जो विश्वास था खत्म हो चुका है। चीजें ऐसे भारत की जनता के ऊपर थोप दी गई हैं कि भाई ना शिक्षा मिलेगी, ना स्वास्थ्य मिलेगा, ना रोजगार मिलेगा और ना सुरक्षा मिलेगी। बहन बेटियों की इज्जतें लुटेंगी और फिर उसके बाद हंसेंगे। मोदी जी जैसे लोग प्रधानमंत्री भाषण देंगे, कहेंगे बहन बेटियों के नाम पे नारा देंगे कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, कि धर्म और मजहब के नाम पे लड़ाए। और यही वजह है कि इनकी पार्टी ने धर्म के नाम पे दंगे करवाए, बीजेपी के साथ मिलके दिल्ली में दंगे हुए हिंदू मुसलमान के। तो ऐसी मानसिकता के लोग जो धर्म मजहब के नाम पे लड़ा रहे हैं, और ये लोगों ने कोई काम नहीं करा दस साल में, देश का बुरा हाल करा है। अभी बदलने की जरूरत है। और देश के जो अग्निवीर थे उन्हें चार साल में बदलने की बात करता है, वो चौबीस साल की उम्र में रिटायर हो जाए, और कुछ छिहत्तर साल के बाद कहता है एक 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 मौका और।
नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं Janhit Awaz. चुनावी माहौल जो है वो चल रहा है, उसमें आपको एक बात बता दें कि जो पूर्वी दिल्ली से जो है वो नरेंद्र नंदा भाई जो है वो खड़े हो रहे हैं। सात सीटों के जो चुनाव चल रहे हैं उसमें जो है चार सीटों पे ये अपना लड़ रहे हैं। उसके बाद ये बता दें कि जो इनके प्रतिद्वंदी हैं, जिस तरीके से जो भाजपा से खड़े हो रहे हैं हर्ष मल्होत्रा पूर्वी दिल्ली से ही, और इंडिया गठबंधन से जो है वो कुलदीप कुमार जो है वो खड़े हो रहे हैं। सर, इस पे आप क्या कहेंगे, जिस तरीके से आपके जो प्रतिद्वंदी हैं अपोजिट में जो कॉम्पिटिटर हैं वो काफ़ी मजबूत दिखाई दे रहे हैं, तो इस पे क्या कहना चाहेंगे आप?
कहीं नहीं प्रतिद्वंदी, कहीं नहीं है, पाखंडियों की झंडी है, उन्हीं का झंडा लिए घूम रहे हैं, समझे नहीं।
हम्म हम्म हम्म
इनके अपना कोई विचार नहीं है। दोनों पार्टियों के कोई भी ऐसे संस्कार, जिस संस्कार की बात करते हैं, ये संस्कारी नहीं है, बलात्कारी है।
हम्म हम्म
भाजपा का मतलब बलात्कारी जनता पार्टी कह सकते हो, जिस प्रकार से यौन शोषण हो रहा है महिलाओं का, बहन बेटियों का, और ऐसे लोग भी सपोर्ट कर रहे हैं।
हम्म हम्म
जैसे अभी ये मामला उठ के आया, उनतीस सौ छिहत्तर महिलाओं के साथ रेप करा, उनकी फिल्म बनाई, वीडियो बनाई, उन्हें डराने का प्रयास किया और ब्लैकमेलिंग की गई।
हम्म
तो कहीं ना कहीं शासन और प्रशासन के लोग भी इसमें शामिल रहे होंगे।
हम्म
उनकी अगर सी बी आई जानकारी हो, मतलब कि इंक्वायरी हो और ई डी इसकी इंक्वायरी करे, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं वो पकड़े जाएंगे किन किन को ये जो नेता है सप्लाई करता होगा महिलाओं को, बहन बेटियों को, जिनका यौन शोषण निरंतर रोज होता होगा।
हम्म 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 हम्म
तो ऐसे वैसे दरिंदों को खोजने की ज़रूरत है।
हम्म
और रही बात यहाँ पूर्वी दिल्ली की या दिल्ली के चुनावों की, तो पहले तो पूर्वी दिल्ली सीट पर आ जाइए मेरी पे, क्योंकि मैं पिछले पैंतीस साल से यहीं आंदोलन कर रहा हूँ और जहाँ मैं आप देख रहे हो कि यहीं रह रहा हूँ मैं इतने सालों से, और सभी क्षेत्र के लोग जानते हैं मैंने आंदोलन किए हैं, काफ़ी आंदोलन किए अपने जीवन में, बहुत सार बहुत बार गिरफ्तारियाँ दी, हज़ारों बार गिरफ्तारियाँ दी होंगी मैंने, और जेल भी गया हूँ मैं, मुकदमे भी कई लगे मेरे ऊपर, जिसमें अभी भी एक चल ही रहा है।
जी। हम्म
तो वो लघु कुटीर उद्योगों को लेके मेरा जो आंदोलन था उसके चलते मेरे को उसी मुकदमा डाल दिया गया, मैं जेल भी गया।
और मैं चाहता हूं कि भाई लघु कुटीर उद्योग आज भी दिल्ली के अंदर चालू होने चाहिए, छोटे कारखाने चालू होने चाहिए, जिससे युवा जो हमारे जो रोज़गार के लिए जो लोग भटक रहे हैं वो कहीं ना कहीं उनको रोज़गार मिलेगा। और जो चाइना का जो जवाब बाड़ा हो रहा है, हमारे बाज़ारों में जो उनके जो चीज़ें जो भरी जा रही हैं, उसकी जगह हमारे देश में जो बनी हुई चीज़ें वो हमारे बाज़ारों में जाएं, जिससे हमारा देश आगे बढ़े। मगर चाइना निरंतर बढ़ता जा रहा है और जिस चाइना का विरोध करती रही भारतीय जनता पार्टी, आज वही चाइना दो सौ किलोमीटर अंदर घुसा है भारत के और फिर चार सौ पार करेगा। जैसा ही कह रहे हैं चार सौ पार, तो चार सौ किलोमीटर पार आके इस देश में कब्जा कर सकता है।
तो चाइना जिस तरीके से बढ़ता जा रहा है उसमें गलती किसकी नजर आ रही है?
नहीं, मोदी है, मोदी है तो मुमकिन है, गलती कहाँ है, मुमकिन है, मुश्किल तो कुछ है ही नहीं। कह रहा आओ आऊँ आऊँ चाहूँ और खा जाओ भारत वालों को, वो आ रहे हैं का चीनी पाई पाई खा जाएंगे सबको, तो उनको बुलाया जा रहा है।
हम्म
तो इनसे बचाने की जरूरत है, बिल्कुल बुलाया जा रहा है।
तो आप कह रहे हैं उनको बुलाया जा रहा है।
ये तो झोला उठा के चल देंगे, देश बेच रहे हैं, कौन बचाएगा इस देश को? तो ये जितने भी हैं, अब रही बात यहाँ की दिल्ली में, जैसे हमारे सीट पे पूर्वी दिल्ली पे आप ले लीजिए, जो भाजपा के सांसद कितने बदल गए। पहले महेश गिरी था, पाँच साल मजे लिए, खा गया, कभी शकल नहीं दिखाई।
जी।
फिर गौतम गंभीर आया, उसने भी इसकी पब्लिक के ऊपर खूब क्रिकेट खेला, खूब सर फोड़ा, मगर किसी को शकल नहीं दिखाई, वही भाग गया। अभी आ गया है दुखी मल्होत्रा, समझे नहीं, अभी ये पता नहीं क्या करेगा, आंसू ढरकाएगा, रोएगा, लोग कहेगा साहब मैं काम करके दिखाऊंगा। तो भाई वो दो जो रिटायर हो गए, जो बेकार थे, तो फिर तू क्यों आ गया? तो भाजपा के प्रति लोगों में जो विश्वास था खत्म हो चुका है, उन्हें पता है।
तो अभी पूर्वी दिल्ली में लहर किसकी दिखाई दे रही है?
देखिए लहर बता रहा हूँ, लहर नहीं है, जब से हमने पर्चा भरा है ना, तो विपक्षियों पे कहर बरप रहा है।
हाँ।
वो सोचते क्रांतिकारी कहाँ से आ गया ये, सच बोलता है, ईमानदारी से लड़ता है। मैंने कहा नहीं कि बाबा धन बल नहीं है, आत्मबल है विचारों का, ईमानदारी से लड़ते हैं, क्रांतिकारी हैं। और जैसा कि अभी यहाँ का प्रत्याशी जो बताया आम आदमी पार्टी का पूर्वी दिल्ली से, वो ऐसी स्थितियाँ उसमें मन में भी महल है, गंदगी रखता है धर्म मजहब के प्रति है। अभी देखो रमजानों में बदतमीजी करी, एक उनकी ही पार्टी का था वो बकार, क्या नाम है, बकार करके थे, बकार चौधरी करके, उनकी पार्टी के पदाधिकारी रो रहे थे हैं। उनको जब वो गए तो उनको कहा भाई ये ले गोश्त खा ले। उन्हें पूछा किसका है, कहला उसका जंगली का, जंगली का मतलब सुअर। तो उन्होंने कहा भाई ये तो साहब उसका है, कहला गोश्त सब एक जैसे खा ले। तो बकार चौधरी परेशान बेचारा, अभी तक तिल मिलाए पड़े, वो सोचते हैं करूँ तो करूँ क्या। पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को फ़ोन किया, वरिष्ठ नेताओं ने फ़ोन नहीं उठाया आम आदमी के। तो कहीं ना कहीं उनके मन में भी मोदी वाला ही खेल चल रहा है कि धर्म और मजहब के नाम पे लड़ाए। और यही वजह है कि इनकी पार्टी ने धर्म के नाम पे दंगे करवाए, बीजेपी के साथ मिलके दिल्ली में दंगे हुए हिंदू मुसलमान के। उसके बाद यही है केजरीवाल ने कहा कि हम वो हनुमान चालीसा पढ़ाएंगे। आप सोचने वाली बात है, यही केजरीवाल कहता था संविधान पढ़ाएंगे, बस संविधान तो पढ़ाए नहीं। फिर यही केजरीवाल कह रहा तीर्थ कराएंगे। अब तीर्थ से रोजगार मिलेगा क्या युवाओं को?
ये भी समझ गया राजनीति धर्म के नाम पे ही करेंगे। फिर जा कहता है भाई नोट पे लक्ष्मी गणेश छाप दो। तो ऐसी मानसिकता के लोग जो धर्म मजहब के नाम पे लड़ा रहे हैं और एक मुसलमान को सुअर खाने की बात करते हो, मैं नहीं कह रहा इस बात को, ये तो बकार चौधरी ने खुद कहा इनके पार्टी के पदाधिकारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, और उन्होंने कहा लगा कि मेरे साथ अत्याचार हो रहा है। उन्होंने फ़ोन करा संजय सिंह को और वरिष्ठ नेताओं को, किसी ने फ़ोन नहीं उठाया। वो अभी तक दुखी हैं, परेशान हैं। अब बताओ किसके पास जाए, मतलब कि कहाँ ये किसकी सोच रहे हैं। तो इसका मतलब है ये भी धर्म और मजहब के नाम पे इनके मन में भी मैल है। जो यहाँ का प्रत्याशी है कुलदीप कुमार, वो भी कहीं ना कहीं धार्मिक आस्थाओं को ठेस पहुँचाना चाहता है, वो भी हिंदू मुसलमान के नाम पर राजनीति करना चाहता है। तो ये सोचने की ज़रूरत है पूरे देश में जिसके साथ इस तरीके से बहिष्कार हो रहा है इस समाज का, जिन्हें सुअर खाने की बात कही जा रही है, तो उस समाज को सोचना चाहिए कि भाई इस प्रकार से आम आदमी पार्टी में ऐसे लोगों को टिकट दिया जाता है, है जो सुअर खिलाने की बात कर रहे हो मुसलमानों को, तो इसका मतलब वो कहाँ से सामान्य हर एक को बराबर सम्मान दे पाएंगे।
तो मतलब अगर हाँ, तो इसकी क्या गारंटी है कि अगर आप जीत जाते हैं पूर्वी दिल्ली से तो आप धर्म मजहब पे लड़ाई नहीं कराएंगे, धर्म की राजनीति नहीं करेंगे?
हाँ नहीं, हम तो करते ही नहीं भाई, पैंतीस चालीस साल हो गए हम लड़ रहे हैं। राष्ट्रवादी लोग हैं, हम संविधान को मानने वाले हैं, क्रांतिकारी लोग हैं, भगत सिंह में आस्था रखते हैं, भगत सिंह को पढ़िए जानिए, हैं बाबा भीमराव अम्बेडकर में आस्था रखते हैं, हैं उनके संविधान को पढ़िए जानिए, क्रांतिकारी पंडित चंद्र चंद्रशेखर आज़ाद में आस्था रखते हैं हम लोग, हैं ऊधम सिंह में, अशफाक उल्ला खान में। तो हम लोग तो अपनी बात में हैं भाई, हम कौन से नेता बनने आए हैं। ये तो देश की जनता को समझना चाहिए, पूर्वी दिल्ली की जनता को, कि उन्हें ईमानदार सच्चा प्रत्याशी चाहिए, राष्ट्रभक्त चाहिए, क्रांतिकारी चाहिए, या ऐसे चाहिए हैं जो धर्म मजहब के नाम पर लड़वाते हों, उन्माद फैलाते हों और हर समय गिरगिट की तरह रंग बदलते हों। ऐसे लोगों से बचने की ज़रूरत है। आज ज़रूरत है एकजुट होने की। भारतीय समाज को शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, सुरक्षा मिलना चाहिए और महंगाई से इन्हें भी निजात मिलनी चाहिए। मगर यहाँ ये सब पांचों चीज़ें ऐसे भारत की जनता के ऊपर थोप दी गई हैं कि भाई ना शिक्षा मिलेगी, ना स्वास्थ्य मिलेगा, ना रोजगार मिलेगा और ना सुरक्षा मिलेगी। बहन बेटियों की इज्जतें लुटेंगी और फिर उसके बाद हंसेंगे मोदी जी जैसे लोग प्रधानमंत्री भाषण देंगे, कहेंगे बहन बेटियों के नाम पे नारा देंगे कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो इस प्रकार के भाषण देंगे। और कहीं कहीं तो ऐसी बात कह देंगे, सहारनपुर सहारनपुर में कही थी जो कि सहारनपुर की लड़की की क्या नक्काशी, बताओ बुढ़ापे में नक्काशी दिखती है, है?
वो फंबल हो गए थे, टंग ट्विस्ट बताया जा रहा है उस चीज को।
है? टंग पता नहीं क्या क्या फिसल गया होगा, फिर क्या करेंगे।
है इतने ऊंचे महत्वपूर्ण पद पर रह के टंग फसल जाए, टांग भी फिसल गई, कल क्या होगा?
हम्म
कुछ भी कर सकता है। ये तो बड़ा ही खराब आदमी है। और फिर कहता है एक मौका और, हाँ छिहत्तर साल की उम्र में तुझे एक मौका और है।
फिर से आप प्रधानमंत्री को इस ऐसी चीजें बोल रहे हैं।
कौन प्रधानमंत्री?
नरेंद्र मोदी जी हम सबके प्रधानमंत्री। आप
आंखें फूट जाएं तेरी आंखें, बहन बेटियों के बारे में ऐसा कहता हो तो, समझे? जिसकी मानसिकता बहन बेटियों के लिए ऐसी अंदर जो होता है ना, निकल ही आता है, समझे? कभी हम किसी के बारे में कहते हैं अचानक निकल आता है, तो इसके मन में बहन बेटियों के साथ ऐसी सोच है। हैं लड़कियों की नक्काशी देखता है, हैं जब भी उसके लिए भाषण दे के आया था, कौन है वो जो अभी जो था उन कितने उनतीस सौ छिहत्तर, हाँ रेवन्ना, समझे?
अभी जो एक बड़ी, हाँ हम्म प्रज्वल रेवन्ना,
उसके लिए बोल क्या इसको वोट दो, इसको जरूर दो वोट। उसके बगल में मेरा प्रिय मित्र है, इसको वोट दो। है कोई ना कोई तो रहस्य है, मगर क्या करूं, ई डी मेरे हाथ में तो है नहीं।
पर वो कह रहे हैं ना कि वो फेक वीडियोस हैं, अभी सच साबित नहीं हुआ है,
हाँ कौन फेंके हैं?
फेक वीडियोस बताई जा रही है वो।
हाँ सारी फेक है, इनके शासन में सब फेक है। अभी कह दिया बम फूट रहे हैं स्कूलों में, ये फेक है। अभी कहते हो कि वो देश में आ जाते हैं आंदोलन करने पाकिस्तानी, कोई आंदोलन करे तो कह ये पाकिस्तानी आ गए। भाई इनका शासन इसका मतलब निकम्मा नकारा है, जिनके शासन में धरना प्रदर्शन करने पाकिस्तानी घुसाते हो, तो ये खुद ही कहते हैं पाकिस्तानी आ गए, तो इसका मतलब ये निकम्मे हैं। ये अपने शासन में पाकिस्तानियों से धरने कराते हैं। भारत के लोग कहाँ जाएं धरना करने, प्रदर्शन करने? तो बहन बेटियों को भी ये कहते हैं पाकिस्तानी है। उन्हीं महिलाओं का जो कहते हैं हमारी बहन है ये, है मेरी बेटी है, जब वो पद ले पदक लेके आती हैं और उन्हीं को बाद में कुटवाती है इनका गृह मंत्री, जंतर मंतर पर रोती हैं, खेल जगत से संन्यास लेना पड़ता है। तो ये महिलाओं की इज्जत है। मणिपुर में देख ही रहो क्या हालत करी, ठीक है। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में क्या हाल हुआ, मतलब हिंदू यूनिवर्सिटी में नहीं बच रही है तो कहाँ बचाएंगे बताओ?
अभी जो एक बड़ी खबर आ रही है कि कोविशील्ड जो जिसने ली है उसको हार्ट अटैक के चांसेस हैं, ब्लड क्लॉट के चांसेस हैं, मोदी जी ने नहीं लगवाई है।
हाँ कौन? वो तो हमें ही पता है, मोदी तो जानते हैं, किसी को भी लगवा दी, रैबिट की लगवा दी, पानी के भर दिए, जो मिला उसके लगा दी, अपनी कंपनियां नकली बनवा दी, उनको पैसा दे दिया अपने मित्रों को कि इनकी कंपनी ये कंपनी ने ये सप्लाई करा, तो कई लोग चलते हुए मर गए हैं।
हम्म हम्म हाँ हम्म
एक आदमी घोड़ी पर चढ़ रहा था, बीबी को दुल्हन लेने, वहीं टपक गया।
हम्म
एक आदमी सुहागरात के अंदर मर गया, बीबी का घूंघट खत्म एंड, समझे, घूंघट नहीं देखा, बेवा हो गई।
हम्म हम्म
ये हालत हुई है इसके इंजेक्शन से।
हम्म एक तो पहले वो वैक्सीन लेके आए हैं, उसके बाद अब इस तरीके की चीजें बोल रहे हैं।
कोई इंजेक्शन, हाँ
उन्हें
मैडम चलते हुए लोग मर गए, खड़े हो गई हूँ, लोगों ने सोचा है, वो लोगों ने सोचा स्टैचू है,
आपने कहाँ देख लिया?
हम्म।
मोदी जी ने नया आविष्कार है, हाथ लगा नीचे गिर गया, मर गया वो वैक्सीन की वजह से।
हम्म।
है कोई बच्चा जैसे एक्सरसाइज कर रहा है, रनिंग कर रहा है, वहाँ ख़त्म हो गया खड़े खड़े चलते चलते। तो यह हालत है, कोई पता नहीं किसी का।
कह रहे हैं कि बावन करोड़ रुपए लिए हैं, तो जनता कह रही है कि जान का सौदा किया गया है।
बिल्कुल जान तो मर ही रहे हैं लोगों। अब ये देख लो ऑक्सीजन के नाम पे कितने लोग मारे गए, अंधाधुंध मरे, ऑक्सीजन नहीं मिल पाई। और ये कहते हैं भारत के लोग बचाएंगे, किसी को नहीं, भाई सारे मर गए। मोदी मोदी कह रहा हम वैक्सीन लगवा रहे हैं, विटामिन का इंजेक्शन ले रहा था मोदी। आज भी देख लो मोदी के चेहरे लाल एकदम टनाटन, टमाटर से भी लाल ये गाल है उसके। आप बताओ तो हमारे देश की युवा बेटियों की हालत देखो, ऐसे लोग, शर्म आनी चाहिए। बहन बेटियों के चेहरे मुरझा गए हैं और जो चाहे हिंदू यूनिवर्सिटी में से छोड़ते नहीं है, हैं वो दरिंदे को छोड़ रखे हैं कि जाओ उस काट लो, काट लेते हैं, वो गंदी गंदी हरकतें करते हैं, समझे।
ठीक है।
तो इनके खिलाफ आंदोलन करो, समझे नहीं तो बचने की जरूरत है, कुछ अच्छा ध्यान रखो। और ये लोगों ने कोई काम नहीं करा दस साल में, देश का बुरा हाल करा है, अभी बदलने की ज़रूरत है। और देश के जो अग्निवीर थे उन्हें चार साल में बदलने की बात करता है, है वो चौबीस साल की उम्र में रिटायर हो जाए, और कुछ छिहत्तर साल के बाद कहता है एक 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 मौका और।
हमारे साथ क्रांतिकारी नरेंद्र नंदा भाई जो पूर्वी दिल्ली से जो है उम्मीदवार खड़े हो रहे हैं, उनकी पार्टी का नाम है जिंदाबाद क्रांति पार्टी और चुनाव चिन्ह जो है वो ग्लास, कांच का ग्लास है। तो ये जो पूरी बातचीत पे अपनी प्रतिक्रिया आप जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।